हेलो स्टूडेंट्स, Maths zone के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। और आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आव्यूह सिद्धांत से या आव्यूह की सहायता से रेखिक समीकरण निकाय का हल। तो चलिए देखते हैं कि किस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिया हुआ आएगा और किस प्रकार से आपको हल करना है। तो सबसे पहले हम एक रेखिक समीकरण निकाल लेते हैं जिसमें है A one X B one Y C one Z बराबर डी वन। दूसरा है A two X plus B two Y plus C two Z बराबर डी टू। तीसरा समीकरण है हमारे पास A three X plus B three Y plus C three Z बराबर डी थ्री। ये आपके पास समीकरण दिए हुए हैं और आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है आव्यूह सिद्धांत से। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसे अरेंज करेंगे पहले डिजिट्स को, यानी कि A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three. ठीक है, फिर आप यहाँ पे लिखेंगे X Y Z, X Y Z, और इस तरफ आप लिखेंगे D one, D two, D three. इस आव्यूह को आप लिखेंगे ए से, इस आव्यूह को एक्स से और इस आव्यूह को आप लिखेंगे बी से। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारे पास हो जाएगा A X is equal to B. हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है तो यहाँ पर सिर्फ एक्स चाहिए, ए हटाना पड़ेगा। तो ए हटाने के लिए हम क्या करेंगे, ए इनवर्स से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर लेंगे। ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर लिया तो आप जानते हैं कि ए इनवर्स इंटू ए क्या होता है, ए इनवर्स इंटू ए होता है आई, इकाई आव्यूह। ये ए इनवर्स बी ऐसा कैसा, और किसी भी इकाई आव्यूह को किसी भी आव्यूह से मल्टीप्लाई करते हैं तो पुनः वही आव्यूह आती है। तो x is equal to A inverse B. तो ये मेथड है, इस मेथड से आपको हल करना है क्वेश्चन। अभी एक एग्जाम्पल देखेंगे जिससे आपको पूरा आइडिया लग जाएगा। तो चलिए देखते हैं एग्जाम्पल। अब हमारे पास एक समीकरण निकाय है जिसमें तीन रेखिक समीकरण दिए गए हैं और इस रेखिक समीकरण को आपको आव्यूह सिद्धांत से हल करना है। पिछले वीडियो में आपने क्रैमर नियम से हल करना सीखा है, इस वीडियो में आव्यूह सिद्धांत से हल करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपके पास क्वेश्चन दिया गया है उसको वापस अपन लिख लेते हैं।
कि two x minus y plus three z is equal to nine, x plus y plus z equals to six, x minus y plus z is equals to two. तो ये आ गए आपके पास। अब आपको क्या करना है, आव्यूह बनानी है। तो पहले डिजिट्स की, यानी कि x के डिजिट्स, y के जो कोफिशिएंट्स हैं, कोफिशिएंट्स लिख देंगे two one one minus one one minus one three one one. फिर क्या लिखेंगे, x Y Z. फिर हम यहाँ लिखेंगे नाइन सिक्स टू। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास ए, ये हमारे पास हो गया एक्स और ये वाली चीज़ हो गई हमारे पास बी। तो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है x is equals to A inverse B, x बराबर ए इनवर्स बी। तो हमें ये ज्ञात करना है। तो हम सबसे पहले क्या ज्ञात करेंगे, हम ज्ञात करेंगे ए इनवर्स। और ए इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहले आपको डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकालनी होती है, ताकि आपको पता लगे कि डिटर्मिनेंट ए कहीं ज़ीरो तो नहीं है। Two one one minus one one minus one three one one. इसे अब हम सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने पर हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी माइनस टू, जो कि ज़ीरो के इक्वल नहीं है। अगर ये ज़ीरो के इक्वल आ जाता तो हम एक्स वाई जेड के मान नहीं निकाल सकते। तो सबसे पहले आपको सारणिक ए का मान निकालना है। तो सारणिक ए का मान हमने निकाला यहाँ पे, तो सारणिक ए का मान हमारे पास आया माइनस दो। अब हम क्या करेंगे, अब हम एडजॉइंट निकालेंगे। तो एडजॉइंट निकालना आपने पहले ही सीख लिया है, अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, जिसमें एडजॉइंट ए भी सिखाया है कि किस प्रकार से ज्ञात करते हैं। तो यहाँ मैं एडजॉइंट ए डायरेक्ट लिखूँगा तो आपके पास एडजॉइंट ए आएगा, यहाँ लिख रहा हूँ मैं दो माइनस दो माइनस चार जीरो माइनस एक एक माइनस दो एक और तीन। ठीक है, तो एडजॉइंट ए आपको पूरा मेथड से निकालना है, मैंने डायरेक्ट लिखा है। तो आपको बात समझ में आ गई होगी कि हमने सारणिक ए और एडजॉइंट ए का मान निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे कि ए इनवर्स की वैल्यू निकालेंगे। तो पहले आप इसको देख लीजिए।
ठीक से फिर अगला पेज देखते हैं। तो हम ज्ञात करेंगे ए इनवर्स। तो ए इनवर्स क्या होता है? Adjoint A upon determinant A. तो ए इनवर्स डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू आई थी आपके पास माइनस टू, तो ये जगह माइनस वन अपॉन टू। और एडजॉइंट ए की वैल्यू जो आपके पास आई थी वो लिख दीजिए। आपके पास एडजॉइंट ए की वैल्यू आई थी two minus two minus four zero minus one one minus two one और थ्री। ठीक है, तो ये आपके पास ए इनवर्स आ गया है। अब आपको क्या निकालना है? X is equal to A inverse B. तो x is equal to A inverse की वैल्यू इस एक बटा दो का आप अंदर गुणा करके लिख दीजिए, तो आपके पास क्या आ जाएगा? आपके पास अगर आप एक बटा दो अंदर नहीं गुणा करना चाहते तो बाहर भी लिख सकते हैं। चलो बाहर ही रख देते हैं ताकि ईजी हो जाएगी कैलकुलेशन। तो बाहर ही रखते हैं, ये two minus two minus four zero minus one one minus two one and three. और जो बी थी आव्यूह बी देखिए पिछले पेज पे क्या थी, नाइन सिक्स और टू, तो लिख देते हैं नाइन सिक्स टू। ठीक है, तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे आव्यूहों को गुणा करते हैं, इसकी पंक्ति और इसका स्तंभ। तो x जो था कैपिटल X वो क्या था, देखिए पीछे कैपिटल X क्या था, एक्स वाई जेड इस प्रकार से। तो हम यहाँ लिख देंगे आव्यूह की फॉर्म में एक्स वाई और जेड। ठीक है, ये माइनस एक बटा दो ऐसा कैसा। जब हम इनको गुणा करेंगे, इन दोनों आव्यूहों को गुणा करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आएगा माइनस दो माइनस चार माइनस छः। आप गुणा करके देख लीजिएगा, अगर मैं गुणा करूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और ये गुणा कराना, एडजॉइंट ए निकालना, ए इनवर्स किस प्रकार से निकालते हैं, ये सब पिछले वीडियो में बता दिए गए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो अब आगे सॉल्व करते हैं। ये हो गया एक्स वाई जेड माइनस का वो एक बटा दो को इसके अंदर भेज दीजिए, तो आपके पास क्या आएगा, आपके पास आएगा एक दो और तीन। ये दोनों ही क्या है, समान आव्यूह है। ये दोनों क्या है, समान आव्यूह। तो समान आव्यूह होने के कारण इनके संगत अवयव क्या होंगे, बराबर होंगे। तो समान आव्यूह होने के कारण इनके संगत अवयव बराबर आ गए। तो इस प्रकार से आपके पास एक्स वाई जेड का मान आ गया। तो ये एक एग्जाम्पल है आव्यूह सिद्धांत से प्रश्न को किस प्रकार से हल किया जाता है उसके लिए।